तो यार Samsung A54 5G smartphone को काफी सारे लोगों ने उसके चिपसेट की वजह से स्किप किया और सोच रहे हैं कि यार A54 के बजाय A55 का वेट कर लिया जाए, हो सकता है Samsung उसमें Qualcomm Snapdragon का चिपसेट प्रोवाइड कर दे। लेकिन अब जो लोग ये सोचकर बैठे थे और A54 को उन्होंने स्किप कर दिया क्योंकि उसमें है एक्सिनोस का चिपसेट और सोच रहे हैं कि A55 में स्नैपड्रैगन का चिपसेट आएगा, तो भाई Samsung एक बार फिर से आपका दिल तोड़ने वाला है, क्योंकि Samsung Galaxy A55 smartphone को लेकर फाइनली जो लीक्स है वो सामने आ चुकी है। उसके अकॉर्डिंग Samsung A55 में भी एक्सिनोस का ही चिपसेट प्रोवाइड करने वाला है। अब कौन सा होगा ये चिपसेट, क्या कुछ डिटेल्स निकल कर आई है, सभी कुछ आज की इस वीडियो में हम A55 smartphone के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो यार A55 में जो चिपसेट मिलने वाला है उसका चिपसेट आईडी भी सामने आ चुका है। तो सभी कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे A55 के बारे में। सो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना। सो देखिए, अब Samsung का जो मिड रेंज कैटेगरीज के स्मार्टफोन्स में जो चिपसेट प्रोवाइड करने का जो सीनेरियो है वो अब बदल जाएगा, क्योंकि Samsung कोशिश कर रहा है कि अपनी एक्सिनोस सीरीज में ही इंप्लीमेंट्स और इंप्रूवमेंट्स करके वो आगे इसी ट्रेंड को फॉलो करेगा। अब उसको यूजर की कोई परवाह नहीं कि जो लोग एक्सिनोस चिपसेट की वजह से स्मार्टफोन्स को स्किप कर रहे हैं उनको यार मजबूरन वही स्मार्टफोन खरीदना होगा जो Samsung लवर है और उनको उसी स्मार्टफोन को बाय करना होगा। इसी ट्रेंड को लेकर Samsung अपनी एक्सिनोस सीरीज के चिपसेट्स को हर बार अब मिड रेंज कैटेगरीज के स्मार्टफोन्स में प्रोवाइड करने वाला है। सो अभी तक जो न्यूज निकल कर आ रही है उसी के अकॉर्डिंग यहां पर एक्सिनोस सीरीज का जो चिपसेट है 1280, हालांकि एक्सिनोस सीरीज के चिपसेट्स काफी साल पहले से Samsung अपने स्मार्टफोन्स में A50 series के स्मार्टफोन्स में प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन जब से Samsung ने अपनी A series के A52 में Qualcomm Snapdragon का चिपसेट प्रोवाइड किया तब यूजर्स को लगने लगा कि हो सकता है Samsung अब अपनी A series में Qualcomm Snapdragon के चिपसेट्स ही प्रोवाइड करेगा इन फ्यूचर। लेकिन Samsung ने A52 के बाद में A52s 5G में Snapdragon 778G provide किया और I think M52 में भी वही सेम चिपसेट था और A73 में भी वही सेम चिपसेट है। तो यार Samsung ने उस ट्रेंड को वहीं स्टॉप कर दिया और आगे जैसे ही A53 smartphone को लॉन्च किया उसने Exynos 1280 चिपसेट के साथ में A53 को लॉन्च किया और अभी रिसेंटली A54 को भी Exynos 1280 का अपग्रेड चिपसेट Exynos 1380 के साथ में लॉन्च किया। और अब Samsung अपनी Exynos series के चिपसेट्स को मार्केट्स में बनाए रखने के लिए इसी तरह का ट्रेंड आगे भी फॉलो करने वाला है, जिसमें कि हमें इन फ्यूचर हो सकता है ए सीरीज के स्मार्टफोन्स में एक्सिनोस सीरीज के ही अपग्रेडेड चिपसेट्स देखने को मिल सकते हैं। सो यार इस पर आपकी क्या राय है प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि अगर Samsung A55 को भी एक्सिनोस चिपसेट के साथ में ही लॉन्च करता है तो क्या आप उस स्मार्टफोन को लेना चाहेंगे या नहीं लेना चाहेंगे।
प्लीज आप मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। अब यहां पर काफी सारे लोग A54 5G smartphone को स्किप कर चुके थे और सोच रहे थे कि यार A55 में तो हमें एक्सिनोस की बजाय क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का चिपसेट मिलेगा तो हम हो सकता है A55 को खरीद लेंगे। लेकिन यार आपकी सोच बिल्कुल गलत है, क्योंकि सैमसंग अपने ही सीरीज के चिपसेट्स में इंप्रूवमेंट कर रहा है और उसी को आपको आगे मिड रेंज कैटेगरीज के स्मार्टफोन्स को प्रोवाइड करेगा। सैमसंग के A55 smartphone को लेकर जो चिपसेट की डिटेल्स निकल कर आई है वो चिपसेट आईडी सामने आई है। तो यहां पर आप देख सकते हैं इसकी चिपसेट आईडी जो है वो सामने आ चुकी है। अब ये जो चिपसेट है वो एक्सिनोस सीरीज का एक्सिनोस 1480 एसओसी चिपसेट होगा, जो कि अपग्रेड होगा एक्सिनोस 1380 का। इसी के साथ सैमसंग इस चिपसेट के साथ में इमेज प्रोसेसिंग और एआई परफॉर्मेंस को और बेटर बनाने के लिए इसमें AMD GPU का भी यूज कर सकता है। अब जो लोग यहां पर नेगेटिव मार्केटिंग कर रहे हैं एक्सिनोस चिपसेट की कि यार एक्सिनोस चिपसेट की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं है, बहुत ज्यादा हीट होता है और परफॉर्मेंस भी इतनी ज्यादा अच्छी नहीं मिलती है, तो भाई अब हमें इसी के साथ में एडजस्ट करना होगा, क्योंकि फ्यूचर में जो सैमसंग मिड रेंज सीरीज के स्मार्टफोन्स में प्रोसेसर्स जो यहां पर हमें देगा वो एक्सिनोस सीरीज के ही प्रोवाइड करेगा, उसी में हमें इंप्रूवमेंट्स आगे भी देखने को मिलेंगे। इसका सीधा सा एग्जांपल है एक्सिनोस 1380 एक्सिनोस 1280 से 27% फास्टर है। उसी के साथ में आगे जो भी चिपसेट आएगा एक्सिनोस 1480 वो एक्सिनोस 1380 से भी फास्ट होगा। तो इस तरह से सैमसंग इंप्लीमेंट्स एंड इंप्रूवमेंट्स करके एक्सिनोस सीरीज के चिपसेट्स ही प्रोवाइड करेगा। उसके बाद अगर बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस को लेकर क्या कुछ डिटेल्स निकल कर आई है, तो देखिए सबसे पहले अगर बिल्ट इन डिजाइन की बात करें तो बिल्ट इन डिजाइन ऑलमोस्ट यहां पर सेम होने वाला है। हो सकता है यहाँ पे डायमेंशंस में कुछ यहाँ पर डिफरेंस हो सकते हैं। उसके अलावा इस स्मार्टफोन के कैमरा सेक्शन की अगर बात करें तो कैमरे में भी इंप्रूवमेंट्स किए जा सकते हैं। हालांकि यहाँ पर रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप भी देखने को मिलेगा, लेकिन कैमरा रिजोल्यूशंस में इंप्रूवमेंट्स हो सकते हैं। सेंसर्स को लेकर अभी कोई ऐसी कंफर्म डिटेल्स तो नहीं आ रही है, लेकिन हो सकता है यहां पर 50 मेगापिक्सल से आपको बेटर यहां पर कैमरा लेंस एंड रिजोल्यूशन देखने को मिल सकता है। उसके अलावा फोन में 5000 mAh की ही बैटरी मिलेगी, 25 वोल्ट की चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। और फोन के लॉन्च की अगर बात करें तो मार्च 2023 में लॉन्च हुआ था A54 और बताया जा रहा है कि A55 5G भी मार्च 2024 में ही लॉन्च किया जा सकता है। सो, फिलहाल इस स्मार्टफोन को लेकर ये सारी डिटेल्स निकल कर आई थी। इन फ्यूचर जैसे ही कोई और डिटेल्स आती है तो यहां पर आपको उसकी डिटेल वीडियो डेफिनेटली से देखने को मिल जाएगी। तो फिलहाल यही सब कुछ है इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी इसी तरह की interesting, informative and useful videos के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मैं मिलता हूं आपसे अगले किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.